नमस्कार, उनकी कलम मेरी आवाज में आप सभी का सागत है, बड़ो को प्रिणाम और छोटो को बहुत सा प्यार, चलिए सुनते हैं कहानी समस्या, जिसे लिखा है मुझी प्रेम चन्जी ने मेरे दफ्तर में चार चप्रासी हैं, उनमें एक का नाम गरीब है, वह बहुत ही सीधा, बड़ा आग्याकारी, अपने काम में चौकस रहने वाला, घुड़कियां खाकर चुप रह जाने वाला, यथा नाम तथा गुण वाला मनुश्य है मुझे इस दफ्तर में साल भर होते हैं, मगर मैंने उसे एक दिन के लिए भी गैर हाजिन नहीं पाया मैं उसे नौ बजे दफ्तर में अपनी फटी दरी पर बैठे हुए देखने का ऐसा आदी हो गया हूँ कि मानो वह भी उसी इमारत का कोई अंग है, इतना सरल है कि किसी की बाट टालना नहीं जानता एक मुसल्मान है, उसे सारा दफ्तर डरता है, मालूम नहीं क्यों, मुझे तो इसका कारण सिवाए उसकी बड़ी बड़ी बातों के और कुछ नहीं मालूम होता उसके कथना नुसार उसके चचेरे भाई रामपुर रियासत में काजी है, फूफा टोंक की रियासत में कोतवाल है, उसे सर्वसम्मती ने काजी साहिब की उपाधी दे रखी है शेश दो महाशे जाति के ब्रामपन है, उनके आशिरवादों का मूले उनके काम से कहीं अधिक है, ये तीनों काम चोर, गुस्ताक और आलसी है कोई छोटा सा काम करने को भी कहिए, तो बिना नाक भौ सिकोडे नहीं करते, क्लरकों को तो कुछ समस्ते ही नहीं, केवल बड़े बाबु से कुछ दपते हैं, यद्यपी कभी-कभी उनसे जगड बैठते हैं, मगर इन सब दुरगडों के होते हुए भी, दफतर में किसी की मिटी इतनी खराब नहीं है, जितनी बेचारे गरीब की, तरक्की का अफसार आया है, तो ये तीनों मार ले जाते हैं, गरीब को कोई पूश्ता भी नहीं, और सब दस-दस बाते हैं, वह अभी छे ही में पड़ा हुआ है, सुबह से शाम तक, उसके पैर एक छण के लिए भ पर हुकूमत चताते हैं, और उपर की आमदनी में तो उस बेचारे का कोई भाग ही नहीं, तिस पर भी दफ्तर के सब कर्मचारे, दफ्तरी से लेकर बाबू तक सब उससे चड़ते हैं, उसकी कितनी ही बार शिकायते हो चुकी हैं, कितनी ही बार जुर्माना हो चुका है, औ और डांट डपड़ तो निते ही हुआ करती है, इसका रहस से कुछ मेरी समझ में ना आता था, हाँ मुझे उस पर दया हवश्याती थी और आपने व्यवहार से, मैं यह दिखाना चाहता था कि मेरे दृष्टी में उसका आदर चप्रासियों से कम नहीं, यहां तक कि कई बार म उसके पीछे अन्य कर्मचारियों से लड़ भी चुका हूँ, एक दिन बड़े बाबु ने गरीब से अपनी मेज साफ करने को कहा, वह तुरंत मेज साफ करने लगा, दैव योग से जाडन का जटका लगा, तो दावत उलट गई और रोशनाई मेज पर फैल गई, बड़े बाबु यह देखते ही जामी से बाहर हो गए, उसके कान पकड़कर खुब एंठे और भारत वर्ष की सभी प्रचलित भासाओं से दुर्वचन चुन चुन कर उसे सुनाने लगे, बिचारा गरीब आँखों में आशु भरे, चुप चाप, मूर्तिवत खड़ा सुनता था, मानो, उसने कोई हत्या कर डाली हो, मुझे बाबु का जरासी बात पर इतना भयंकर रोद्र रूप धारन करना बुरा मालूम हुआ, यदि किसी दूसरे चप्रासी ने इससे भी बड़ा कोई अपरात किया होता, तो भी उस पर इतना वज्र प्रहार ना होता, मैंने अंग्र डंद अनौचित्त की पराकाष्ठा है, बाबु जी ने नमरता से कहा, आप इसे जानते नहीं, बड़ा दुष्ट है, मैं तो उसकी कोई दुष्टता नहीं देखता, आप अभी उसे जानते नहीं, एक ही पाजी है, इसके घर दो हलो की खेती होती है, हजारों का लेंदेन क करता है, कई भैसें लगती है, इनी बातों का इसे घमंड है, घर की ऐसी दशा होती, तो आपके यहां चप्रासी गिरी क्यों करता, विश्वास मानिये, बड़ा पोड़ा आदमी है, और बला का मकी चूज, यदि ऐसा ही हो, तो भी कोई अपरात नहीं है, अजी, अभी आप इन बातों को नहीं जानते, कुछ दिन और रहिए, तो आपको स्वैम मालूम हो जाएगा, कि या कितना कमीना आदमी है, एक दूसरे महाशय बोल उठे, भाई सहाब, इसके घर मनो दूद्ध ही होता है, मनो मटर, जुआर चने होते हैं, लेकिन इसकी कभी इतनी हिम्मत ना ह होई, कि कभी थोड़ा सा दफ्तर वालों को भी दे दो, यहाँ इन चीजों को तरस कर रह जाते हैं, तो फिर क्यों न जी जले, और यह सब कुछ इसी नौकरी के बदालत हुआ है, नहीं तो पहले इसके घर में भुनी भांग ना थी, बड़े बाबु कुछ सकुचा कर बोले, यह कोई बात नहीं, उसकी चीज है, किसी को दे या ना दे, लेकिन यह बिलकुल पशू है, मैं कुछ-कुछ मर्म समझ गया, बोला, यदि ऐसे तुक्ष हिदय का आदमी है, तो वास्तों में पशू ही है, मैं यह ना जानता था, अ बड़े बाबु भी खुले, संकोश दूर हुआ, बोले, इन सौगातों से किसी का उबार तो होता नहीं, केवल देने वाले की सहिर्दयता प्रकट होती है, और आशा भी उसी से की जाती है, जो इस ओयोग्य होता है, जिसमें सामर्थ ही नहीं, उससे कोई आशा नहीं करता, नंगे से कोई क्या लेगा, रहष्य खुल गया, बड़े बाबु ने सरल भाव से सारी अवस्था दरसा दी थी, संब्रिधी के सत्रू सब होते हैं, छोटे ही नहीं, बड़े भी, हमारी ससुराल या ननिहाल दरिद्र हो, तो हम उससे आशा नहीं रखते, कदाचित, वह हमे वेस्मृत हो जाती है, किन्तुवे सामर्थवान होकर हमें न पूछें, हमारे यहां तीज और चौथ न भेजें, तो हमारे कलेजे पर साप लोटने लगता है, हम अपने निर्धन मित्र के पास जाएं, तो उसके एक बिड़े पान से ही संतुष्ठ हो जाते हैं, पर ऐसा कारना करने लगे, सुदामा कृष्ठ के घर से यदि निराश लोटते, तो कदाचित वह उनके सिशु पालन और जरासंद से भी बड़े शत्रू होतें, यह मानो सुभाव हैं, कई दिन पीछे मैंने गरीब से पूछा, क्यों जी, तुम्हारे घर पर कुछ खेती बारी होती हैं, गरीब ने दीन भाव से कहा, हाँ सरकार होती है, आपके दो घुलाम हैं, वही करते हैं, गाए भैसे भी लगती हैं, हाँ हुजूर, दो भैसे लगती हैं, मुदा गाए अभी गाभिन नहीं हैं, हुजूर, लोगों के ही दया धरम से पेट की रूटियां चल जाती हैं, दफ्तर के बाबू लोगों की भी कभी कुछ खातिर करते हो, गरीब ने अत्यनते दीनता सिखा, हुजूर, मैं सरकार लोगों की क्या खातिर कर सकता हूं, खेती में जौ, चना, मक्का, जुवार के सिवा और क्या होता है, आप लोग राजा हैं, यह मोटी छोटी चीजें कि मुह से आपकी भेंट करूं, जी डरता है, कहीं कोई डांट ना बैठे, कि इस टके के आदमी की इतनी मजाल, इसी के मारे बाबू जी हियाव नहीं पड़ता, नहीं तो दूद दही की कौन भी साथ थी, मुह लायक बीडा तो होना चाहिए, भला एक देन कुछ लाके तो दो देखो, लोग क्या कहते हैं, शहर में यह चीजें कहां मैं असर होती हैं, इन लोगों का जी कभी कभी मोटी छोटी चीजों पर चला करता है, जो सरकार कोई कुछ कहे तो, कोई कुछ साहब से शिकायत कर दे, तो मैं कहीं का ना रहूं, इसका मेरा जिम्मा है, तुझे कोई क कुछ न कहेगा कोई कुछ कहेगा तो मैं समझा दूंगा तो हुजूर आजकल तो मटर की फसल है चने के साग भी हो गए है और कोलू भी खड़ा हो गया है इसके सिवाय तो और कुछ नहीं है बस तो यही चीजें लाओ कुछ उल्टी सीधी पड़े तो हुजूर ही समालेंगे हाँ जी कह तो दिया कि मैं देख लूंगा दूसरे दिन गरीब आया तो उसके साथ तीन हुष्ट-पुष्ट युवक भी थे दो के सिरों पर टोकरिया थी उसमें मटर की फनिया भरी हुई थी एक के सिर पर मटका था उसमें ऊख का रस था तीनों ऊख का एक गठर कांख मे दबाय हुए थे, गरीब आकर चुपके से बरामदे के सामने पीड के नीचे खड़ा हो गया, दफतर में आने का उसे साहस नहीं होता था, मानो कोई अपराधी ब्रिक्ष के नीचे खड़ा था, कि इतने में दफतर के चपरासियों और अन्य कर्मचारियों ने उसे घेड लिय कोई उख लेकर चूसने लगा, कई आदमी टाकरे पर तूट पड़े, लूट मच गई, इतने में बड़े बाबू दफतर में आ पहुचे, या कौतु कब देखा तो उच्चे स्वर में बुले, या क्या भीड लगा रखी है, अपना-पना काम करो मैंने जाकर उनके कान में कहा, गरीब, अपने घर से यह सौगात लाया है, कुछ आप ले लीजिए, कुछ इन लोगों को बांट दीजिए बड़े बाबु ने कृतिम क्रोध धारन करके कहा, क्यों गरीब, तुम ये चीज़ें यहां क्यों लाए, अभी ले जाओ, नहीं तो मैं साहाब से रपट कर दूँगा, कोई हम लोगों को मलुका समझ लिया है करीब का रंग उड़ गया, धर-धर कापने लगा, मुझ से एक शब्द भी ना निकला, मेरी और अपराधी नेत्रों से ताकने लगा मैंने उसकी ओर से छमा प्रार्थना की, बहुत कहने सुनने पर बाबु सहब राजी हुए, सब चीजों में से आधी-आधी अपने घर भिजवाई, आधी में अन्ने लोगों के हिस्से लगाए गए, इस प्रकार यह अभिने समाप्त हुआ अब दफ्तर में गरीब का नाम होने लगा, उसे नित्ते घुड़किया ना मिलती, दिन भाद धोड़ना न पड़ता, कर्मचारियों के व्यंग और अपने सहीयोगियों के कटू वाक्य न सुनने पड़ते, चप रासी लोग स्वैम उसका काम कर देते, उसके नाम में भी, थोड़ा सा परिवर्तन हुआ, वह गरीब से गरीब दास बना, सुभाव में कुछ तपदिली पैदा हुई, दीनता की जगहां आत्म गौरव का उद्भव हुआ, तत्परता की जगहां आलस सिनेली, वह अब भी कभी देर करके दफ्तर आता, कभी-कभी बिमारी का बहाना क करके घर बैठा रहता, उसके सभी अपराद अब छम में थे, उसे अपनी प्रतिष्ठा का गुर हांत लग गया था, वह अब दस्वें-पांच्वें दिन दूध दही लाकर बड़े बाबु की भेट किया करता, देवता को संतुष्ट करना सीख गया, सरलता के वदले, अब उसमें काईया पन आ गया, एक रोज बड़े बाबु ने उसे सरकारी फार्मों का पार्सल छुडाने के लिए स्टीशन भेजा, कई बड़े बड़े पुलंदे थे, ठेले पर आये, गरीब ने ठेले वाले से बारह आने मजदूरी तैकी थी, जब कागस दफतर में गए, त उसने बड़े बाबु साहब से बारह अने पैसे ठेले वाले को देने के लिए वसूल किये, लेकिन दफतर से कुछ दूर जाके उसकी नियत बदली, अपनी दस्तूरी मांगने लगा, ठेले वाले राजी न हुए, इस पर गरीब ने बिगड़ कर सब पैसे जेब में रख ल अब एक फूटी कौडी भी न दूँगा, जाओ, जहां फरियात करो, देखें क्या बना लेते हुँ, ठेले वाले ने जब देखा कि भेट ना देने से, जमा ही गायब हुई जाती है, तो रोध होकर चार आने पैसे देने पर राजी हुए, गरीब ने अठनी उसकी हवाले क बारा आने की रशीर लिखा कर उसके अंगोठे के निसान लगवाए, और रशीर दफ्तर में दाखिल हो गई, यह कौतुहल देख कर मैं दंग रह गया, यह वही गरीब है, जो कई महीने पहले सरलता और दीनता की मूर्ती था, जिससे कभी चपरासियों से भी अपने हिस्से की रक्म मांगने का साहसना होता था, जो दूसरों को खिलाना भी न जानता था, खाने का तो जिक्र ही क्या, यह स्वभावांतर देख कर अत्यंत खेद हुआ, इसका उत्तरदाय तो किसके सर था, मेरे सर, जिसने उसे चगढ़पन और धूर्टता का पहला पाट पढ़ाया मेरे चित्त में प्रश्न उठा, इस काईयापन से जो दूसरों का गला दवाता है, वह भोलापन क्या बुरा था, जो दूसरों का अन्याय सह लेता था, वह असुब मोरत था, जब मैंने उसे प्रतिष्ठा प्राप्ति का मार्ग दिखाया, क्योंकि वास्तों में वह उसके पतन का भयंकर मार्ग था, मैंने बाहि प्रतिष्ठा पर उसकी आत्म प्रतिष्ठा का बलिदान कर दिया, आशायक के आपको यह कहानी बहुत ही पसंद आई होगी, अगर आपको कहानी पसंद आई है, तो इसे लाइक करें, अपनों के साथ शेयर करें, और हाँ, अगर आप इसी तरह की मनुरंज कहानिय सुनना चाहते हैं, तो इस चैनल से जुनना ना भूलें, और चैनल को सब्सक्राइब करें, फिर मिलती हूँ एक नई कहानी या कविता के साथ, तक तक के लिए आप सभी का सुनने के लिए बहुत बहुत थन्यवाद।